दोस्तों अब मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा पूरा डिटेल से कि आप जो है पेरेंटल कंट्रोल सेटिंग को यूज़ कैसे करेंगे, मतलब कि आप अपने बच्चे का डिवाइस कंट्रोल में कैसे लाएंगे। बहुत ही कमाल की ट्रिक होने वाली है आज की, ठीक है। ये आपके बच्चे का मोबाइल है, मतलब ठीक है, ये आपका डिवाइस है, तो आप इस डिवाइस को कंट्रोल कैसे करेंगे, पे, पेरेंटल कंट्रोल कैसे इनेबल करेंगे। अब आपने यहाँ पे ध्यान से देखना, स्किप मत करना वरना आपको समझ में नहीं आएगा। तो सबसे पहले क्या करना है, आपने इन स्टेप्स को करने से पहले आपने एक एक एप्लीकेशन यहाँ पे डाउनलोड करनी है। वो कौन कौन सी है मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। पहले जो आपका पेरेंट्स वाला डिवाइस है ना, उसमें आपने Google family link for parents ये आपने इंस्टॉल कर लेनी है, ठीक है। ये आपकी प्ले स्टोर में मिल जाएगी, अगर आपको नहीं हो रही मिल रही तो आप मेरे लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं नीचे, ठीक है। फिर आ गया आपका बच्चे वाला डिवाइस, ठीक है। तो यहाँ से आपने कौन सी एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है, आप ध्यान से देखना, Google family link for children and teenagers, ठीक है। आप ध्यान, इन दोनों एप्लीकेशन में बहुत फर्क है, ठीक है। Google family, Google family link for children and teenager, link for only parents, ठीक है। ये पेरेंट्स के लिए, ये चिल्ड्रन के लिए, ठीक है। ये दोनों एप्लीकेशन यहाँ पे डाउनलोड कर लेनी है, लेकिन आप सेटिंग करेंगे तो आपको ऑप्शन आ जाएगा, लेकिन आपने, मैं आपको पहले ही बता देता हूँ क्योंकि आपका काम आसान हो जाएगा। तो आपने इन दोनों एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है, कुछ नहीं करना है, ठीक है। कर लिया इंस्टॉल। अब क्या करना है, चलिए पहले जाते हैं हम अपने पेरेंट्स वाली डिवाइस में। तो उसके बाद जाएंगे हम यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन मिल जाता है ना आपको, digital wellbeing and parental control, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है। फिर लास्ट में पेरेंटल कंट्रोल में यहाँ पे जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखना है, आपने नेक्स्ट करना है यहाँ से, ठीक है। फिर यहाँ पे आपकी ईमेल आईडी सेलेक्ट हो चुकी है, फिर आपने यस I am इन, ठीक है। Does your child have Google account, ठीक है, यस, ठीक है। यहाँ पे पहले आपको पेरेंट्स ऑप्शन आएगा, एक पेरेंट्स का एक चाइल्ड का, तो आपने यहाँ पे पेरेंट्स वाला ऑप्शन यहाँ पे चूज़ कर लेना है अपने डिवाइस में, ठीक है। कर लिया, फिर उसके बाद आपने यस कर देना है, फिर ठीक है गेट चाइल्ड डिवाइस, ठीक, गेट your child device, ठीक है, गेट नेक्स्ट कर देंगे। फिर यहाँ पे ये पेरेंट्स वाला यहाँ पे काम खत्म हो गया। अब हम चलते हैं यहाँ पे टीनेजर वाले, ठीक है, बच्चे वाले डिवाइस में चलते हैं, ठीक है। फिर हम जाएंगे सेटिंग वाले ऑप्शन में, सेटिंग वाले ऑप्शन में चले गए। फिर आपने जाना है नीचे digital wellbeing and parent control पे जाएंगे, फिर यहाँ पेरेंट्स एंड कंट्रोल पे जाएंगे यहाँ पे। फिर यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा parents and child for teenager, आपने चाइल्ड फॉर टीनेजर पे जाना है, ठीक है। उसी हिसाब से यही ऑप्शन आपको यहाँ पे भी आएगा, तो आपने पेरेंट्स वाले ऑप्शन में क्लिक करना है जैसे मैंने यहाँ पे किया है। तो आपने चाइल्ड और टीनेजर पर करना है यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे बच्चे का डिवाइस है, this device, ठीक है। तो यहाँ पे आपने ईमेल चूज़ कर लेना जिस ईमेल पे आप लगाना चाहते हैं, ठीक है। तो चेकिंग फॉर अपडेट्स का ऑप्शन यहाँ पे आएगा, तो आपने थोड़ा सा यहाँ पे वेट कर लेना है। फिर आपने यहाँ पे नेक्स्ट करना है, ठीक है। अब यहाँ पे कनेक्ट your device का ऑप्शन यहाँ पे आपको दिख रहा है, ठीक है। तो यही कोड आपने यहाँ पे डाला है, ठीक है, एट टू सिक्स जो कोड यहाँ पे है, ठीक है, डब्ल्यू के फोर डब्ल्यू के फोर, ठीक है, five X U, five X U, ठीक है, डाल दिया। यही कोड आपने यहाँ पे डालना है। अब देखते हैं यहाँ पे ओपन हो गया, ठीक है, यही ईमेल ईमेल आईडी यहाँ पे आ गई। फिर आपने यहाँ पे पासवर्ड डालना है वेरीफाई करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो पासवर्ड है आपने यहाँ पे डाल देना है। पासवर्ड आके आपने क्लिक कर देना है, ठीक है। ज्वाइन आ गया, ज्वाइन कर देना है यहाँ से, ठीक है, ज्वाइन कर दिए। फिर यहाँ से आपने यस कर देना है। पासवर्ड आपने बच्चे वाली ईमेल आईडी का पासवर्ड डालना है या फिर जो इसमें डाला हुआ, ठीक है, आपने कुल मिला के पासवर्ड डालना है अपनी ईमेल आईडी का, ठीक है। तो यहाँ पे प्रोसेस चल रहा है, मैं मोर पे क्लिक करूँगा, मोर, नेक्स्ट, अलाउ, फिर मैं इसे अलाउ कर दूंगा, सुपरविज़न अलाउ, ठीक है। वन मोमेंट आपने यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेना है, ठीक है। वेट करने के बाद क्या ऑप्शन आएगा आपको लग जाएगा पता, थोड़ा सा वेट कीजिए। तो आपको go and get your parents, ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट, ठीक है, आपने नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है। फिर देखना यहाँ पे, यहाँ पे जितनी भी एप्लीकेशन है सारी यहाँ पे चूज़ हो चुकी है, ठीक है। रिव्यू ऐप सारे रिव्यू जितना भी आपने यहाँ पे मोर पे क्लिक कर देना है, ठीक है, मोर, फिर यहाँ पे नेक्स्ट पे कर देना है, ठीक है। फिनिश अप हो रहा है अब, ठीक है, हो गया। Your device are connected, your device are connected आ गया। यहाँ पे आपका प्रोसेस आ गया, ठीक है, इस तरह का। अब यहाँ पे क्या आया देख सकते हो, customize customize parental control, use default parental control. यहाँ पे आप कस्टमाइज कर सकते हैं, leave control filters unchange until you customize them in family link, ठीक है। यहाँ से आप कस्टमाइज कर सकते हैं या फिर आप डिफ़ॉल्ट कस्टमाइजेशन को यूज़ कर सकते हैं जो कि पेरेंटल कंट्रोल में यू जो डिफ़ॉल्ट दी गई सेटिंग, ठीक है। तो आप यहाँ से कोई भी सेटिंग यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। तो पहले तो मैं यहाँ पे इसको नेक्स्ट कर देता हूँ, डन, ठीक है, यहाँ पे डन कर दिया मैंने, यहाँ पे काम ख़त्म हो गया, ठीक है। इसको मैं बैक कर देता हूँ, ठीक है, कर दिया। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, ठीक है, अब ध्यान से देखना, कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं, यूज़ डिफ़ॉल्ट कंट्रोल भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे कस्टमाइज़ पेरेंटल कंट्रोल पे करूँगा, फिर नेक्स्ट कर दूंगा, ठीक है, कंटिन्यू, कंटिन्यू हो चुका, मतलब कि मेरा कंट्रोल यहाँ पे आ चुका है, ठीक है। दोस्तों अब आपकी सेटिंग यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है, मतलब कि आप अपने इसे यूज़ कैसे करना है वो मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा, ठीक है। तो आपने सिंपली जो है जितनी भी सेटिंग सारी करनी है कंप्लीट होगी सेटिंग, ठीक है, जो मैंने आपको बताया। उसके बाद आपने जाना है फैमिली लिंक वाले ऑप्शन में, ठीक है, फैमिली लिंक वाले ऑप्शन में चले गए। फिर आपने व्यू वाले ऑप्शन में यहाँ पे जाना है। व्यू वाले ऑप्शन में जाने के बाद आपको जो इस तरह का इंटरफेस देखने को यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक है। तो आप क्या करना है, आपने मैनेज सेटिंग्स पे ऑप्शन में जाना है। चले गए मैनेज सेटिंग पे, यहाँ पे आपको मिल जाता है control on Google Play, filter on Google Chrome, filter on Google search, filter on YouTube, Android apps, location, account information, account supervision. यहाँ पे मोर का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पे control of for sign in, privacy setting, ठीक है, हो गया। आप कैसे अब अब इसका कंट्रोल, जैसे कंट्रोल गूगल प्ले को आप कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे Required approval for purchase and download approval, मतलब कि बच्चा आपका जो ऐप्स वगैरह डाउनलोड करता है ना प्ले स्टोर से, वो मतलब कि परचेज करता है, वो परचेज नहीं कर पाएगा अगर आप यहाँ से परमिशन ना देंगे, ठीक है। ऐप्स और गेम्स में परमिशन आप देंगे तभी वो ऐप्स वो डाउनलोड कर पाएगा। आप eighteen plus, sixteen plus, twelve plus, seven plus यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं कौन से रेटेड में वो डाउनलोड करेगा, ठीक है। अब मैं आपको बहुत ही यहाँ पे अमेजिंग फीचर यहाँ पे दिखाने वाला हूँ, वो कौन सा है। आप एंड्रॉयड ऐप्स वाले ऑप्शन में जाते हैं ना, एंड्रॉयड ऐप्स वाले ऑप्शन में चले गए तो यहाँ से फॉर एग्जांपल मैं आपसे मैं चाहता हूँ कि मेरा बच्चा यहाँ पे जो है फेसबुक यूज़ ना करे, तो मैं यहाँ पे फेसबुक वाले ऑप्शन में करूँगा। ये मेरा फ़ोन है, ये मेरे बच्चे का फ़ोन है, ठीक है। तो यहाँ से मैं इसे हटा दूंगा, अलाउ, तो यहाँ से फेसबुक गायब हो जाएगा। तो आप देखते रहिए यहाँ पे फेसबुक तुरंत गायब हो जाएगा, हो गया गायब, मतलब कि मेरे बच्चे को अब फेसबुक शो नहीं होगी और मेरा बच्चा यहाँ पे फेसबुक यूज़ नहीं कर पाएगा। तो मैं यहाँ से इसे अलाउ कर दूंगा कि आप मेरा बच्चा फेसबुक यूज़ कर ले, तो यहाँ पे तुरंत फेसबुक यहाँ पे आ जाएगा। तो देखते रहें, आ गया ना। उसी तरह देख सकते हो यहाँ पे फॉर एग्जांपल मैं चाहता हूँ कि मेरा बच्चा जो है इंस्टाग्राम यूज़ ना करे, क्योंकि अभी उसका टाइम नहीं है इंस्टाग्राम यूज़ करने का, वो पढ़ाई कर रहा है, ठीक है। तो यहाँ से इंस्टाग्राम तुरंत गायब हो जाएगा। तो देख सकते हो यहाँ पे गायब हो गया। तो आप चाहते हैं कि आप इंस्टाग्राम यूज़ कर ले, तो यहाँ से इंस्टाग्राम दोबारा से वापस आ जाएगा, ठीक है। मतलब कि मेरे बच्चे को, मेरा बच्चे का पूरा फ़ोन जो है कंट्रोल यहाँ पे कर रहा हूँ। उसी तरह कोई भी ऐप यहाँ से आप गायब कर सकते हैं, पबजी गायब कर सकते हैं अगर बहुत पबजी खेलता है, ठीक है, समझ गए ना। उसके बाद आप देखते रहिए ध्यान से, अभी बहुत ही मज़ा आने वाला है वीडियो में। उसका फिल्टर ऑन यूट्यूब, यूट्यूब में फिल्टर लगा सकते हैं, your YouTube restricted restricted mode, मतलब कि restricted mode can help hide videos with parentally mature content that you don't want to child to see. मतलब कि यहाँ पे आप इसको ऑन करेंगे तो बच्चा आपका जो है मेच्योर कंटेंट नहीं देख पाएगा अपने डिवाइस में, मतलब कि जो कि एटीन प्लस है, गंदी वीडियोज़ हैं, गाली गुली देते हैं उसमें, ठीक है, वो बच्चा अपने यूट्यूब में नहीं देख पाएगा, उसको ये शो ही नहीं होंगी वीडियोस, ठीक है, है ना कमाल का। उसके बाद ध्यान से देखना, ठीक है। उसके बाद जो है लोकेशन को आप फाइंड आउट कर सकते हैं, सी your child location को भी यहाँ पे आप फाइंड आउट कर सकते हैं, बच्चे की लोकेशन को भी, ठीक है। उसी तरह जो है आप गूगल क्रोम को भी try to block mature site, mature site को ब्लॉक कर सकते हैं, अलाउ भी कर सकते हैं। मतलब कि मेच्योर साइट को ब्लॉक करने के बाद बच्चा जो है उन साइट्स को ओपन नहीं कर पाएगा जो कि गंदी साइट्स हैं, ठीक है, उनको ओपन नहीं कर पाएगा। उसके बाद allow all certain site, allow only, यहाँ पे आप ओनली सर्टेन साइट को भी अलाउ कर सकते हैं, मैनेज कर सकते हैं अपने हिसाब से जो कि आप चाहते हैं। अप्रूव्ड आएगा, ब्लॉक्ड का ऑप्शन भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। मतलब टोटली आप अपने बच्चे के डिवाइस को कंट्रोल कर पाएंगे अपने डिवाइस से। यहाँ पे आपको फिल्टर गूगल सर्च का ऑप्शन भी मिल जाता है। यहाँ से आप सेफ सर्च को यहाँ से ऑन कर सकते हैं। मतलब कि ये वो कोई भी ऐसी साइट सर्च नहीं कर पाएगा जो वो चाहता है, जो कि गलत है या फिर आपको नहीं लगता, आपको लगता है कि वो चीज़ गलत है, तो आप यहाँ से सेफ सर्च को यहाँ से ऑन कर सकते हैं। मतलब कि फुल्ली कंट्रोल यहाँ पे अपने डिवाइस को कर सकते हैं बच्चे के। तो वो पबजी नहीं खेल पाएगा, गलत गलत साइट ओपन नहीं कर पाएगा। अगर आप चाहते हैं कि इंस्टाग्राम यूज़ ना करे, आप चाहते हैं कि फेसबुक यूज़ ना करे, कुछ भी यूज़ नहीं कर पाएगा आपकी परमिशन के बगैर। तो आज समझ गए ना कि Parental_Control कैसे यूज़ किया जाता है। अगर आज आपका आज ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।